हैदरबाद इंटरनाशनल स्कूल CBSC प्लस एक्सीट सिलिबस विच इस फॉलोओ इन एट कंट्रीज MODERN प्लस इसलामिक एजुकेशन 5-स्टेप अक्टिविटी बेस्ट और प्लेवी मेथड असलाम अलेकुम नाजरीन आप सब का इस्तक्बाले ए-18 तेलिगाना नियोस पर आज 27 जून संडे का दिन है आए नाजरीन देखते हैं इंटरनाशनल और नाशनल के खास ख़बरे यूनियन हेल्फ मिनिस्ट्री ने स्टेट्स को चेतावनी दी के डेल्टा वेरियन के सब अभालाद बिगर सकते हैं इसी तालुक से भीड भार कम करने की हिदायत दी गई और स्टेट्स की हुकूमत को हिदायत दी गई के जल से जल डेल्टा वेरियन का सामना करने तयारी कर ले बताया जा रहा है कि करोना वाइरस का एक वेरियंट है यानि एक हिस्सा है डेल्टा वेरियंट जो अभी तक 50 लोग को मतासर कर चुका है इंडिया भर में और महराश्ट्रा में डेल्टा वेरियंट का कहे नजर आ रहा है बताया जा रहा है कि माराश्ट्रा में तीसरी लहर दाखल होने का अंदेशा है सोचीन बजाच ने कहा कि माराश्ट्रा में तीसरी लहर आएगी आने वाले 6 से 8 हफतों में बताया जा रहा है कि आने वाली लहर डेल्टा प्लस वेरियन के सबब हो सकती है इंडिया में मिला डेल्टा वेरियन खरीब 80 देशों में दाखल हो चुका है डेल्टा वेरियन जो पहली बार इंडिया में पाया गया था अक्टोबर 2020 को यूके में कहर मचा रहा है और खरीब यूके में मिले 90 फीसद नए करोना केसिस डेल्टा वेरियन से मतासर है यूएस में भी तेजी से डल्टा वेरियन के केसिस बढ़ रहे हैं 10 फीसद से एक हफ़ते में 20 फीसद कोविड-19 केसिस बढ़ गए फाइनिंशल टाइम्स के मताबिक यूएस में डल्टा वेरियन के वज़े से रोजाना एक नया केस सामने आ रहा है डॉक्टर अन्तुनी फाउसी चीफ मेडिकल एडवाईजर ने कहा के वाइट हाउस को ये डल्टा वेरियन खौफना के यूएस को इससे खत्रा है बंगला देश ने ऐलान किया के वो सकती के साथ लॉग डाउन आफिस करने वाली हैं बंडे से यानि कल से डल्टा वेरियन की वज़े से बंगला देश के हाला दिन पे दिन खराब हो रहे हैं बंगला देश हुकुमत ने कहा तमाम गवर्नमेंट प्राइविट आफिस एक हफ़ते के लिए बंद रहेंगे सिर्फ मेडिकल हॉस्पिटल खुले रहेंगे ट्रांस्पोर्टेशन की भी इजासत रहेगी मीडिया से बात करते हुए फिलिपीन प्रेजिडन ने कहा के जो भी वैक्सनेशन नहीं करवाएंगे वो फॉरन इंडिया चले जाए फिलिपीन प्रेजिडन रॉडरी गो फिलिपीन के लोगों को धंका रहे हैं ताकि वो कोवीड-19 वैक्सनेशन करवा ले उन्होंने कहा कि जो भी वैक्सनेशन के लिए मना करेगा उन्हें गिरफतार भी कलिया जा सकता है किसानों की लड़ाई अभी तक सरकार से जारी है त्री फार्म लॉब बिल के खिलाफ खरीब साथ महने मुकमल हो चके हैं लेकिन किसानों को कोई इनसाफ नहीं मिला dependencies leader राहूल गानुनी ने सारे डे के दिन किसानों के सपोर्टमें कहा कि हम किसानों के साथ है ट्वीट के मताबक राहूल गानुनी ने कहा के इस सिम्पल व्यायोविट सत्यگ्राई अनदाता फार्मर्स पिछले दिनों जुम्मे की दिन दो बार ऑलम्पिक मेडल जीतने वाले पहलवान सुशील कुमार जो गतल की सिलसले में गिरफ्त में हैं दिली पॉलीस के सुशील कुमार को मंडोली जेल से तीहाड जेल ले जाने के वक्त क bell को ने उनके साथ फोटो स लिये और उनकी भी फोटो स ली जिस पर दिली पोलीस ने तरीछात का आगास कर दिया है ये फोटो सोशल मीडिया पर खुब वाइरल हो रही है जिसमें दिली पॉलीस मास्क लगाई भी नहीं थी साहती पॉलीस का भारी बंदोबस था ये फोटोस खीशने वाले की तलाशी जारी है इसराइल में तकरीबन लोग डेल्टा वेरियन से मतासर है फाइजर वैक्सीन लेने के बावजूद उन्हें डेल्टा वेरियन मतासर कर रहा है इसराइल की हुकोमत ने और जारी कर दिये मास्क के इस्तेमाल करने के बताया जा रहा है के 90 फीसद नए केसे सामने आए है करोना वाइरिस के वो डेल्टा वेरियन से मतासर होने से आए है 2022 उतर प्रदेश इसेंबली एलेक्शन के चलते भारती एजन्दा पार्टी ने ऐलान किया के वो बियार अमबेटकर का मेमोरियल बनाएंगे लखनाओ में योगी अदतियनाथ ने यूपी क्याबनेट में इस बार बियार अमबेटकर मेमोरियल के लिए रजामन्दी देदी साती जमीन भी देदी हैं मेमोरियल बनाने जल्दी इसकी संगी बुनियाद रखी जाएगी रामनाथ कोविन के जरिये 29 जून को लोगभवन ओडिटेरियम लखनाओ में आइभ गृशन फिर शेख एंपुर अप्टिण हृएट सी नूबट खसे ट् dov.- आइफट विदिये 29 जून 2 प hm. आइब सनसी थे यून 2 ब जून 2 ब 2, C É C-C I C s T M C C E C C E C C E C E C E C E C E C C E C C E C E C C E C E C E C C E C E C C E C E C E C C E C E C E C E C E C C E C E C E C E C E C E C पर्संग्ष प्राइबस प्राइबस को डिया है एक अधिया जियुट में सुटेज अधिया जुट अविया जुट एड़ इड इस डियो पॉट आज अधिया जुट्सेट इन एक लिए इस अधिया जुट नगाटेबस